Hello everyone, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और अपना बहुत सारा ध्यान रख रहे होंगे। ठंड के टाइम में बाज़ार वाली pavbhaji अगर घर में मिल जाए तो कितना मज़ा आ जाता है ना। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ pavbhaji की रेसिपी, जो कि हम घर पर बनाएंगे और बहुत सिंपल इंग्रेडिएंट्स के साथ, और इसका टेस्ट ना एकदम market wali pav bhaji वाला आएगा। तो चलिए इसे बनाने चलते हैं। सबसे पहले गैस ऑन करके हम प्रेशर कुकर चढ़ा लेंगे और उसमें एक चम्मच तेल डाल देंगे। तेल डालने के बाद हम इसमें आधी छोटी चम्मच जीरा डालेंगे। उसके बाद हम इसमें आलू डालेंगे। इसके आप ना अपनी पसंद के वेजिटेबल्स भी इस्तेमाल कर सकते हैं इसमें, ऐसा नहीं है जो मैं सब्जियां बता रही हूँ वही आप डालें, आप अपनी पसंद की सब्जियां भी डाल सकते हैं। उसके बाद एक फूल गोभी का आधा टुकड़ा मैंने डाला है, एक गाजर, एक छोटी कटोरी हरे मटर और दो हरी मिर्ची, दो टमाटर डालेंगे। और हाँ, नेचुरल कलर लाना है हमें, कोई बाज़ार वाला मार्केट वाला कलर ऐड नहीं करेंगे। तो इसमें एक चुकंदर डाल दीजिएगा। इन सारी सब्जियों को डालकर अच्छे से इसे मिक्स कर दीजिएगा, दो मिनट भून लीजिएगा तेल में। उसके बाद हम इसमें नमक डालेंगे और हल्दी डालेंगे। हल्दी हम आधी छोटी चम्मच डालेंगे और आधी छोटी चम्मच नमक डालेंगे। वो डालने के बाद फिर से फिर से इसे अच्छे से चला दीजिएगा और मिक्स कर दीजिएगा। तो welcome है आप सभी का मेरे चैनल में foodlifeprocess में, जहां आप लोग को मिलती है बहुत ही टेस्टी इजी रेसिपीज़ जो आप घर में अपने बना सकते हैं और बहुत सिंपल इंग्रेडिएंट्स के साथ। उसके बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे। पानी ना मैंने इसमें एक ग्लास के करीब ऐड किया है और इसे अच्छे से मिक्स करके प्रेशर कुकर का ढक्कन लगाकर तीन सीटी आने तक पका लेंगे। तो रेसिपी आगे कंटिन्यू करते हैं, पर सब्सक्राइब का आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। अब हम कढ़ाई चढ़ा लेंगे, उसमें एक चम्मच के करीब तेल डाल देंगे और एक बड़ा मैंने क्यूब ले लिया है मक्खन का, हाँ अमूल मक्खन मैंने इस्तेमाल किया है, वो हम इसमें डाल देंगे। मक्खन हम आपके लिए भी डाल सकते हैं, पर मक्खन बहुत जल्दी जल जाता है। जब भी, भी Butter इस्तेमाल करें तो थोड़ा सा तेल ऐड कर लीजिएगा, Oil ऐड कर दीजिएगा ताकि आपका Butter ना जले ना। उसके Butter डालने के बाद हम इसे कलची से इस तरीके से गोल घुमाते हुए अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि Butter ना पूरी तरीके से मेल्ट हो जाए। आप देख सकते हैं कितनी धीरे धीरे इजीली मेल्ट होता जा रहा है और तेल में मिक्स होता जा रहा है। अब हम इसमें दो मीडियम साइज़ का प्याज चॉप करके, बारीक चॉप करके मिक्स कर लेना है और अच्छे से भून लेना है। अच्छे से मतलब इसका ना एक कलर चेंज हो जाना चाहिए प्याज का, पिंक कलर में आज होना चाहिए प्याज आपका भूनते भूनते। ध्यान रखिएगा कि इसे क्रिस्पी नहीं करना है भूनते भूनते, बस थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। और प्याज ने देखो ये अपना कलर चेंज होना स्टार्ट कर दिया है, चेंज करना स्टार्ट कर दिया है। तो इस समय हम दो मिनट के लिए इसे और भूनेंगे। अगर आप चाहें तो शिमला मिर्च भी इसमें डाल सकते हैं, काट के इसी टाइम पे डाल दीजिएगा और उसे भी प्याज के साथ अच्छे से भून लीजिएगा।
अब हम इसमें एक चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देंगे। मैंने मार्केट वाला लहसुन अदरक का पेस्ट डाला है, आप चाहें तो घर में पीसा हुआ लहसुन अदरक वो डाल दीजिएगा और अच्छे से मिक्स करते हुए भून लीजिएगा। लहसुन अदरक जैसी भुना जाए तो इसमें एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल दीजिएगा। उससे भी क-, pavbhaji में ना बहुत अच्छा कलर आएगा और टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। तो अगर आपको pavbhaji ज़्यादा तीखी पसंद है तो उसमें नॉर्मल मिर्च भी डाल सकते हैं, पर pavbhaji थोड़ा सा चटपटा ही अच्छा लगता है। उसके बाद एक चम्मच pavbhaji masala डाल देंगे और उच-, उसे भी अच्छे से मिक्स करते हुए भून लेंगे। हमें भाजी मसाला डालने के बाद उसे भ-, चलाते हुए भून लीजिएगा। अगर आपकी pavbhaji भी ना एकदम मार्केट जैसी नहीं बनती है तो एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब हम इसमें ना एक चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे। धनिया पाउडर ना बिल्कुल optional है, अगर आप ड-, पसंद करते हैं इसमें खाना तो डालिएगा, नहीं तो बिल्कुल optional है, आप हटा भी सकते हैं, स्किप भी कर सकते हैं। उसे भी अच्छे से मिक्स करने के बाद हम एक चम्मच के करीब कश्मीरी Kasturi methi ले लेंगे और उसे ना इस हाथों से इस तरीके से क्रश करके डालेंगे और उसे भी अच्छे से मिक्स करते हुए चलाते हुए हमें भून लेना है। समय ना हम गैस का फ्लेम एकदम लो कर देंगे और मसालों को और प्याज को अच्छे से भून लेंगे। तो चलिए अब मैं प्रेशर कुकर का ढक्कन खोलकर आपको दिखाती हूँ। तीन सीटी आ चुकी है, प्रेशर अपने आप रिलीज़ हो गया था, तो एकदम सब्ज़ी पूरी तरीके से बॉयल हो चुकी है। अब सारी की सारी सब्ज़ी यहाँ पानी के साथ जो उसका ग्रेवी था उसके साथ हम कढ़ाई में पलट देंगे, ट्रांसफ़र कर देंगे। और इस तरीके से कलछी की हेल्प से ना आपको सब्ज़ी को मिक्स करते हुए जाना है। आप चाहें तो इस समय ना मैशर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर मैंने मैशर का इस्तेमाल नहीं किया है क्योंकि मुझे ना pavbhaji में मेरे घर में सबको ना थोड़ी-थोड़ी सब्ज़ी की जो बाइट्स आती है ना वो पसंद आती है। तो अगर आपको, हम्म, पसंद नहीं है ब-, सब्ज़ी के टुकड़े अपनी pavbhaji में बिल्कुल भी, तो आप ना मैशर का इस्तेमाल कीजिएगा और इस तरीके से इसे क्रश करते हुए एकदम मैश करते हुए सब्जियों को ग्रेवी के साथ और मसालों के साथ मिक्स करते हुए भून लीजिएगा। और pavbhaji का ना एक बहुत सीक्रेट बात बताती हूँ, उनकी pavbhaji इसलिए अच्छी लगती है ना मार्केट वाली, क्योंकि ना आपने नोट किया होगा कि उनकी स-, भाजी में ना थोड़ी-थोड़ी सब्जियों की बाइट्स आती है, जैसे मटर की बाइट्स आएगी, तो इसलिए ना उनकी pavbhaji बहुत डिफरेंट लगती है रेस्टोरेंट से। अगर आप रेस्टोरेंट वाली खाना पसंद करते हैं तो इसे पूरी तरीके से मैश कर दीजिएगा। मैंने इसमें food कलर बिल्कुल भी ऐड नहीं किया है, आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आ रहा है फिर भी, क्योंकि हमने इसमें चुकंदर ऐड किया था। ये नेचुरल कलर देता है आपकी pavbhaji में, जो कि बहुत अच्छा लगता है। उसके बाद हम इसमें नमक डालेंगे। नमक मैंने इसमें डेढ़ चम्मच के करीब डाला है और मैंने थोड़ा सा Butter का क्यूब और ऐड कर लिया है। अगर आप ज़्यादा Butter खाना नहीं पसंद करते हैं तो इसे भी स्किप कर सकते हैं। उसके बाद इसमें बहुत सारा धनिया, मतलब एक मुट्ठी के करीब हाथ में मैंने धनिया ऐड कर दिया और इसे इसी तरीके से मैश करते हुए, मिक्स करते हुए हमें भून लेना है।
इस समय हम गैस का फ्लेम ना मीडियम रखेंगे और इसे लगातार चलाते हुए मिक्स करते हुए कुक करते जाएंगे। मसाले हमने अलग से भूने थे, सब्जियां हमने अलग से प्रेशर कुकर में बॉयल की थी। बस आपको मिक्स करते हुए इसे भूनते हुए जाना है। और अगर ज़्यादा आपको कोई सब्ज़ी की बाइट बड़ी लग रही है तो इस तरीके से कलछी से ना क्रश करते हुए जाइएगा। ध्यान रखिएगा थोड़ी थोड़ी बाइट्स रहनी चाहिए तो आपकी pavbhaji और अच्छी लगेगी। और नेचुरल कलर आने के लिए हाँ चुकंदर Beetroot का ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा, नहीं तो आप चाहें तो food कलर भी ये डाल सकते हैं, उससे भी आपकी सब pavbhaji में ना बहुत अच्छा कलर आएगा। pavbhaji की भाजी को ना एकदम स्लो फ्लेम पे कुक करते जाइएगा एक तरफ। ये लगभग से रेडी हो चुकी है, लेकिन इसे मैं दो दस मिनट के करीब और बनाऊंगी, पकाऊंगी और इसे सर्व करूंगी। उसके बाद आप देख सकते हैं ये कितना अच्छा कलर आया सबसे पहला तो एकदम मार्केट वाला। चलिए अब हम ना अपने पाव को सेक लेते हैं Butter में। तवे पर मैंने नॉर्मल तवा इस्तेमाल किया है, उस पर Butter को पूरी तरीके से स्प्रेड कर दिया है। अब इस पे ना हम पाव डाल देंगे अपने, और पाव को ना पहले दोनों तरफ से इस तरीके से Butter के पूरे पर स्प्रेड हो जाना चाहिए, आपके पाव में लग जाना चाहिए। तो उलटते पलटते दोनों तरफ से इसे पलट के सेक लीजिएगा पहले। अगर आपके पास नॉन स्टिक तवा नहीं है तो अभी ये नॉर्मल तवे पे भी आप इसे सेक सकते हैं, बहुत अच्छा लगता है। इस तरीके से पलट लिया एक साइड से। अब हम इसके ऊपर धनिया पत्ता डालेंगे। अगर आप स्टार्टिंग में धनिया पत्ता डाल देंगे तो वो ना जल जाता है, फिर वो अच्छा कलर नहीं आता है और टेस्ट भी उतना अच्छा नहीं आता है। हमारे पाव ना सिका चुके हैं एक साइड से, आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है। तो मैं इसे टर्न कर देती हूँ दूसरे साइड से और दो मिनट के लिए इसे दो मिनट के लिए और हम सेकेंगे। दो मिनट बाद हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे सर्विंग के लिए। तो दो मिनट हो चुका है, अब इसे ना मैं प्लेट में निकाल लेती हूँ और आपको pavbhaji सर्व करके दिखाती हूँ कि कितनी अच्छी लग रही है और टेस्टी। आप देख सकते हैं हमारे पाव सिका चुके हैं, भाजी मैं प्लेट में सर्व कर रही हूँ। तो इसी तरह की सिंपल और इजी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक किया कीजिए, कमेंट करके ज़रूर बताया कीजिए कि कैसी लगी आपको रेसिपी। आपने देखा कितने सिंपल इंग्रेडिएंट्स से और कितनी इजी वे में मैंने pavbhaji बनाई है और इसका टेस्ट पूछिए मत, एकदम मार्केट जैसे pavbhaji वाला टेस्ट है। एकदम सिंपल रेसिपी है। तो ऐसी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। वीडियो को ज़रूर लाइक किया कीजिए, कमेंट करके बताया कीजिए कि आपने रेसिपी ट्राई की नहीं, आपको रेसिपी कैसी लगी। तो do like share and subscribe my channel. इसके साथ प्याज मैंने सर्व किया है, आधा नींबू सर्व किया है। नींबू को ना प्याज पे स्प्रेड कर दीजिएगा, उसके साथ pavbhaji खाइएगा, बहुत पसंद आएगा आपके घर वालों को। तो do like share and subscribe my channel. Channel पर नया है, फर्स्ट टाइम आया तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, कमेंट कर कर बताइए। Thanks for watching, bye bye.